नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अनामिका सिंह। प्रधानमंत्री Modi आज देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी रोज नए इतिहास लिख रहे हैं। इसकी वजह भी है। प्रधानमंत्री Modi के सोच का दायरा कितना बड़ा है कि आज वो हर मुद्दे पर अपनी बेबाक राय रखते हैं, जिसकी वजह से आज भी दो साल का कार्यकाल बीतने के बाद भी लोगों के दिलों में हर हर Modi है। आज मैं मौजूद हूँ काशी में, जो खास तौर पे बुद्धिजीवियों, साहित्यकारों और कलाकारों के लिए मशहूर है। लेकिन हमारे साथ आज मौजूद हैं काशी के वो खिलाड़ी जो कहीं ना कहीं आने वाले सालों में काशी का भविष्य तय करेंगे। साथ ही साथ वो खिलाड़ी जो देश के साथ साथ विदेशों में भी जाकर के देश का नाम रोशन करते हैं। तो एक बार जोरदार तालियाँ बजा दीजिए, खुद के लिए अभिवादन करिए, अपनी राय रखने के लिए, अपने सवाल पूछने के लिए, अपने सुझाव देने के लिए। शुरुआत करूँगी मैं नीलू जी आपसे। शुरुआत इसलिए आपसे क्योंकि बहुत पुरानी खिलाड़ी हैं आप, आपने बहुत ही नेशनल लेवल पे खेला, रजत पदक मिला है आपको, अच्छी ग्राफ है आपकी, लेकिन बावजूद इसके काशी की जो स्थिति है वो शुरुआत से अब तक देख रही हैं आप, कितना बदल पाया है काशी इन दो सालों में?
आ, मैं तो पिछले 25 सालों से खेल से जुड़ी हुई हूँ और मैंने इंटरनेशनल लेवल पे करीब 47 मेडल्स लिए जिसमें 24 गोल्ड मेडल हैं। लेकिन जब हम अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे अपने बनारस की तुलना करते हैं तो सबसे बड़ी समस्या आती है ट्रैक की, मैदान। यहाँ पे इंडिया के जितने भी गेम्स हैं, हर गेम में बनारस के प्लेयर्स टॉप लेवल पे हैं, लेकिन दुर्भाग्य है कि हमारे पास किसी एक गेम का भी स्पेशल कोर्ट नहीं है या ट्रैक नहीं है कि जिसमें हम प्रॉपर प्रैक्टिस करें। और उसका सबसे बड़ा नुकसान है कि हमारे जो अच्छे प्लेयर्स हैं वो पलायन कर जा रहे हैं, बनारस से बाहर चले जा रहे हैं, बेंगलोर, पटियाला, मुंबई ऐसी जगहों पे जाके प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनको आर्थिक क्षति भी उठानी पड़ रही है। तो सबसे बड़ा हम लोग जो चाहते थे, उम्मीद थी कि हमारे प्रधानमंत्री जी बनारस से हैं तो ज़रूर कुछ खिलाड़ियों के लिए करेंगे, लेकिन खेल मैदान जैसी सुविधा जो कि बेसिक होती है खिलाड़ी को एक अच्छे टॉप लेवल पे जाने पे, और जिम जो कि एक वर्ल्ड क्लास का होना चाहिए वो भी नहीं है। तो बेसिक इक्विपमेंट्स हम लोग को जो चाहिए वो बिल्कुल नहीं है।
इस वक्त हम स्टेडियम में मौजूद हैं, क्या आप कुछ दिखाना चाहेंगी हमें?
हमारे पास है, ट्रैक है, लेकिन इतना ज़्यादा ओवरलोड है। एक मैदान है उसमें 25 गेम्स होते हैं, खिलाड़ियों की संख्या बहुत ज़्यादा है। तो हम लोग उम्मीद यही करते हैं कि हर एक multiplex multiplex complex sports hub का बनारस में हो, जिसमें हर गेम की एक ही इंडोर गेम हो, जिसमें सारी सुविधाएँ उस बिल्डिंग में हो, और प्लेयर्स को एक जब तक हम लोग अच्छा ट्रैक, अच्छी सुविधा नहीं मिलेगी तब तक हम अपने आप को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले जो हमारा बेसिक है इंफ्रास्ट्रक्चर वो होना चाहिए। उसके बाद महिलाओं के लिए सबसे बड़ी समस्या है कि गर्ल्स हॉस्टल नहीं है, उसकी व्यवस्था होनी चाहिए। दूर दराज से जो आसपास के ज़िले हैं, लड़कियाँ आती हैं, प्राइवेट में रूम लेके रहती हैं, जो कि सुरक्षित नहीं है। तो सबसे पहले गर्ल्स छात्रावास और बेसिक ट्रैक मैदान खिलाड़ियों के लिए उपलब्ध होने चाहिए।
तो जो मूलभूत सुविधाएँ हैं, जो बेसिक सुविधाएँ हैं खिलाड़ियों के लिए, कम से कम कोर्ट की उसकी व्यवस्था होनी चाहिए। काशी में मैं स्टेडियम में मौजूद हूँ, मैं तस्वीरों के जरिए दिखाना चाहूंगी आपको। लगभग लगभग मुझे लगता है कि हर दिन यहाँ पे 500 से 1000 खिलाड़ी यहाँ पे आते होंगे किस्मत आजमाने के लिए, जो अपना भविष्य देखते होंगे, सपने बुनते होंगे, लेकिन मूलभूत सुविधाओं के अभाव में कहीं ना कहीं अपने पैर पीछे भी खींचते होंगे। और यही वजह है कि आज हमने Modi सरकार के दो साल पूरे होने पर राय लेनी चाहिए है उन्हीं खिलाड़ियों की जो कहीं ना कहीं Modi सरकार से या अगर बात करें प्रधानमंत्री Modi से उम्मीद लगाए बैठे हैं।
हाँ यहाँ पे जब भी हम सतीश सिंह क्रिकेटर हैं, यहाँ पे क्रिकेट खेलते हैं और यहाँ पे जो सुविधा प्रदान की जा किया जाता है खिलाड़ियों को, वो नहीं हो पाता है। और यहाँ पे Modi जी दो साल से आए हुए हैं और हम लोग से उन से बहुत कुछ अनुमान था कि हम लोग के लिए मिलेगा। यहाँ पे एक ही स्टेडियम है पूरे बनारस में और सिगरा स्टेडियम और एक शिवपुर में है हॉकी मैदान जहाँ पे हॉस्टल वॉस्टल यहाँ वहाँ पे है। और यहाँ पे हम चाहते हैं कि Modi जी इसको जैसे गाँव को गोद ले रहे हैं वैसे इस स्टेडियम को गोद लेके इसका तकदीर बदल दे।
तो ये सुझाव आया है कि कम से कम जिस तरह से Modi जी गांव को गोद लेकर के उसकी तस्वीर बदल रहे हैं, तकदीर बदल रहे हैं, ठीक उसी तरह से वो कम से कम इस स्टेडियम को भी गोद ले लें, शायद इस स्टेडियम का भविष्य है वो भी सुधर जाए। तो ये सुझाव यहाँ पे आ रहा है खिलाड़ियों की ओर से। हालांकि कुछ और खिलाड़ी भी हमारे साथ मौजूद हैं जो अपनी बात रखेंगे।
जो सीनियर प्लेयर्स हैं यहाँ पे, जैसे हमारी मैम हैं और अदर्स प्लेयर हैं, उनको आज तक कोई सम्मान नहीं मिला। अदर जगह दिल्ली, हरियाणा, पंजाब में जो वेटरन प्लेयर हैं उनको आने जाने का फ़्लाइट का खर्चा प्लस मेडल पे वहाँ गोल्ड मेडल पे एक लाख रुपए, सिल्वर मेडल पचहत्तर हज़ार रुपये, तो ब्रॉन्ज मेडल पे पचास हज़ार रुपये मिलते हैं। लेकिन हमारे यहाँ यूपी में ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे अपने ही खर्च से हम जाते हैं, वेटरन में जो खेलते हैं अपना ही खर्च वहन करते हैं और अपना ही बस एक मेडल तमन्ना रहती है कि बस मेडल ही मिल जाता, बस होता है कि बस हमारी सब मनोकामना पूर्ण हो गई।
तो कहीं ना कहीं जब सम्मान मिलता है तो ऊर्जा दोगुनी हो जाती है, ऐसा कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो काशी के खिलाड़ी हैं, शिकायत इस बात की भी है कि जो यहाँ पे दिग्गज खिलाड़ी हैं, जो पुराने खिलाड़ी हैं, उन, उन्हें सम्मान की जो कमी है वो दरकार लगती है और लगता है कि कम से कम सम्मान मिलना चाहिए। और इसी की वजह से जो और नौजवान खिलाड़ी हैं जो आगे आना चाहते हैं, कम से कम वो उस सम्मान को देख करके अपने पैर आगे बढ़ाएंगे। हालांकि बात करेंगे कुछ और नौजवानों से जो यहाँ पे बैठे हुए हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगी, क्या Modi जी के दो साल के कार्यकाल में खिलाड़ियों के अच्छे दिन आए?
हर गेम का अगर इंडिविजुअल अपना अपना ग्राउंड हो तो बहुत वो प्रॉपर तरीके से अपनी प्रैक्टिस करेंगे और अपने खेल को आगे बढ़ा सकते हैं।
इसकी वजह भी है, इसकी वजह यह है कि पूरे बनारस में सिर्फ एक ही स्टेडियम है और खिलाड़ियों की जो उम्मीदें हैं, जो, आ, जो खेलना चाहते हैं, जो भविष्य बनाना चाहते हैं, उनके पास संसाधनों का अभाव है। और यही वजह है कि कोर्ट की जो व्यवस्था है वो यहाँ पर नहीं है, जो शिकायतें हैं वो भी यहीं आ रही हैं। Modi जी के कार्यकाल में खिलाड़ियों के अच्छे दिन आए?
नहीं मैम, अभी तक तो कोई अच्छा दिन नहीं देखा और साथ में sports में ये देखा कि कोई जो भी अच्छा परफॉर्म किया उसके लिए कोई फ़ायदा नहीं दिखा। अभी sports के लड़के इतने गरीब बच्चे हैं, फिर भी उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं, कोई कोई सुविधा जो नहीं है, जो जो लड़के आगे से परफॉर्म करें और उनके साथ कोई सुविधा नहीं, जो अच्छा कोई कोई लड़का, इतनी भीड़ रहती है स्टेडियम में कि हम लोग ये अभ्यास करने के लिए कोई हमेशा दिक्कतें उठानी पड़ती है।
मन की बात आप लोगों ने सुना होगा। उस मन की बात में खास ये था कि Modi जी ने कहा कि जो खिलाड़ी खेलना चाहते हैं, कंपटीशन में परफॉर्म करना चाहते हैं, उनका मनोबल बढ़ाया जाए, उत्साह वर्धन किया जाए। जो ओलंपिक में परफॉर्म करने वाले खिलाड़ी हैं उनका सॉन्ग के जरिए, कविताओं के जरिए, कार्टून्स के जरिए उनका उत्साह बढ़ाया जाए। तो सोच तो अच्छी है, लेकिन क्या उसको जमीन पर उतारा जा रहा है?
नहीं मैम, अभी तक तो मतलब अकॉर्डिंग टू मी मतलब हम हमारे नज़रिए से तो नहीं अभी तक। अब।
चलिए, सोच जो है वो जमीन पर उतर नहीं पा रही है। हालाँकि कुछ और लोगों से बात करेंगे, शायद उनकी राय में कुछ बदलाव हो, शायद वो कुछ और भी सोचते हो, और इसीलिए हमारी कोशिश ये है कि हम हर उस खिलाड़ी के पास जाएँ जिसके पास अपनी अलग बात है।
यहाँ मैम जैसे सिगरा स्टेडियम में हमारे आर एस ओ हैं, यहाँ प्लेयर तो प्रैक्टिस करते हैं जो स्टेडियम के अंदर हैं, वो वो तो प्रैक्टिस करते ही हैं। बाहर जो जो अंकल लोग टहलने आते हैं, इनके वजह से हम लोग को बहुत प्रॉब्लम होती है। इससे पहले जो एक कोच हमारे आर एस ओ सर थे, वो ये सब सुविधा हम लोगों की अच्छी करा दिए थे। जो बाहरी टहलने वाले वो बाहर टहलते थे और जो प्लेयर हैं वो अंदर आ सकते हैं, और ये अच्छी चीज़ हो गई थी यहाँ पे। लेकिन अब इनके आने से और ख़राब हो गया ये सब, हम लोग को उनके प्रैक्टिस से थोड़ा प्रॉब्लम होता है।
प्रैक्टिस ठीक से नहीं हो पा रही है। जो लोग टहलने आते हैं वो भी इस स्टेडियम में आते हैं, जो बच्चे खेलने आते हैं वो भी इस स्टेडियम में आते हैं, और संसाधनों का अभाव है। कम से कम ये शिकायतें यहाँ पे मैं हर मुंह से सुन रही हूँ, हर जुबान से सुन रही हूँ। हालाँकि कुछ बेटियों से बात करेंगे, अब कुछ खिलाड़ियों से बात करेंगे हम। क्या Modi जी के कार्यकाल में दो साल में आपके अच्छे दिन आए?
जी मैम नहीं मैम यहाँ पे तो ग्राउंड भी छोटा है और इतने छोटे ग्राउंड में इतने सारे बच्चे भी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो थोड़ा दिक्कत महसूस हो रही है और सुविधाओं का भी अभाव है।
दो साल पीछे जाते हैं। जो वादे थे, जो उम्मीदें थीं, जो कहा गया था कि सबका साथ और सबका विकास होगा, क्या सबका साथ सबका विकास में खिलाड़ी पीछे छूट गए?
अब बिल्कुल, पहले एक प्रतियोगिता होती थी जिला ओलंपिक खेल, जिसमें सारे गेम के खिलाड़ी एक जगह इकट्ठा होते थे और उसको उत्सव की तरह मनाते थे। वो परंपरा ख़त्म हो गई है और मैं चाहती हूँ कि हमारे सांसद, हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, कम से कम एक उत्सव तो ज़रूर उनके कार्यकाल में मनाया जाए ताकि सारे खिलाड़ी एक प्लेटफॉर्म पे हो और जो अच्छे प्रतिभान प्रतिभावान खिलाड़ी हैं उनको आगे बढ़ने का मौका मिले। तो ये थोड़ा होना चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं गैप हो जा रहा है प्लेयर्स के लिए सुविधाओं में।
तो प्लेयर्स के लिए सुविधाओं में गैप हो जा रहा है और यही वजह है कि जो खिलाड़ी आगे आना चाहते हैं कम से कम संसाधनों के अभाव की वजह से वो अपने पैर पीछे वापस खींच रहे हैं, कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ, हमारे यहाँ इतनी गरीब गरीब लड़के आते हैं जो 40-40 किलोमीटर से साइकिल से आते हैं। अब Modi जी का पहला कार्यक्रम था गरीबों के लिए कुछ बढ़ावा देना, खिलाड़ियों के लिए बढ़ावा देना, लेकिन बनारस में ऐसा कुछ नहीं दिखता कि जिसके जो गरीब बच्चे जो साइकिल से आ रहे हैं रात में अपने घर पहुँचते हैं ग्यारह बजे बारह बजे रात में यहाँ से प्रैक्टिस करके, उनके लिए कुछ नहीं। और ये यहाँ का ग्राउंड ग्राउंड Modi जी को और क्षेत्र में तो कुछ दिखाई दे रहा है, लेकिन खेल जगत में उनका कोई अभी तक कुछ नहीं, कोई योगदान नहीं।
तो बाकी क्षेत्रों में तो Modi जी का योगदान दिखाई दे रहा है और जाहिर सी बात है कि विदेशों में भी जो Modi जी की नीति है वो सराहनीय है और हर तरफ फिर चाहे वो कौशल विकास की बात करें, फिर चाहे वो जनधन योजना की बात करें, बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जो काबिल तारीफ है, जिससे सराहना मिल रही है। लेकिन अगर खिलाड़ियों की बात की जाए तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो राय है उनकी वो बहुत जुदा है और शिकायतें बहुत सारी यहाँ पे। हालांकि कुछ और कहना चाहते हैं।
Myself Shubham, we play cricket. आप Modi जी के कार्यकाल की बातें कर रही हैं। Modi जी जो करते हैं उसे मेरे क्रीड़ा अधिकारी वो काम को पूरा ही नहीं होने देते हैं। पहली बात, क्रिकेट का मल्टी ग्राउंड पर्पस ये है, क्रिकेट को इंडिविजुअल बनाया जाए। आरएसओ जितने पैसे आएंगे वो पूरा इंडिविजुअली किसी गेम के लिए अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। हम लोग के अंदर हुनर होने के बाद भी कोई सा रणजी ट्रॉफी, न यूपी का 23, न कुछ होना है। और सारे स्टेट्स में एमपी, गुजरात, छोटे से ग्राउंड में मुंबई, फॉर एग्जांपल मुंबई, छोटे से ग्राउंड में बहुत ट्रॉफी के मैच हो रहे हैं। इसलिए हुनर तो हम लोग में भी है, फिर भी।
हुनर तो है लेकिन हुनर को मौका नहीं मिल पा रहा है और जो शिकायतें हैं वो जिला प्रशासन के साथ साथ जो क्रीड़ा अधिकारी हैं यहाँ के उनसे भी है कि जो काम करना चाहते हैं Modi जी उसे जमीन पर उतारने में कहीं ना कहीं बाधा पहुंचाई जा रही है। क्या आपको भी ऐसा लगता है?
जी, यहाँ पे साढ़े पाँच बजे सुबह लड़कियाँ ग्राउंड में आती हैं और अभी बरसात आएगी तो लड़कियाँ सुबह तीन बजे उठती हैं और डेढ़ घंटे साइकिल चला के आती हैं अपने घर से। और यहाँ आने के बाद बरसात हो गई, बारिश हो गई या अदर वे जो भी परेशानी है तो बिना प्रैक्टिस के चली जाती हैं। डेढ़ घंटा आना, डेढ़ घंटा घंटा जाना और प्रैक्टिस के लिए कोई बॉक्सिंग हॉल नहीं है। हम लोगों का रिंग टूटा फूटा पड़ा है। हम लोग नेशनल चैंपियनशिप में जाते हैं, वहाँ लड़कियाँ रिंग पे ट्रेनिंग करके आती हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग फर्श में मिट्टी में ट्रेनिंग करके जाते हैं बॉक्सिंग। कोई रिंग की व्यवस्था नहीं है और अभी बरसात में पूरे बरसात हम लोग उतनी दूर से आएंगे लेकिन बिना ट्रेनिंग के घर जाएंगे।
पूरी बरसात में लड़कियों को आना पड़ता है बहुत दूर से, लेकिन बिना प्रैक्टिस के वापस लौट जाती हैं वो, क्योंकि जो व्यवस्था है यहाँ की वो बिल्कुल माकूल नहीं है कम से कम खिलाड़ियों के लिहाज से। एक बच्चे ने सवाल उठाया कि यहाँ पे जो क्रीड़ा अधिकारी हैं उनका सपोर्ट नहीं मिल पाता है, जो योजनाएं ऊपर से आती हैं उन्हें जमीन पर उतारने में कहीं ना कहीं बाधा पहुंचाई जाती है। सहमत हैं आप?
क्रीड़ा अधिकारी उसमें क्रीड़ा अधिकारी क्या करेगा? पैसा आएगा तो क्रीड़ा अधिकारी लगाएगा। जब बजट पैसा फंड उसके हाथ में आएगा तभी तो कुछ करेगा। क्रीड़ा अधिकारी का जब ऊपर से पैसा आएगा तो क्रीड़ा अधिकारी की क्या इतना उसकी बेचारे उस, उसकी क्या औकात है कि आप ये
क्या सहमत हैं आप लोग कि ऊपर से पैसे आते हैं और यहाँ पे खर्च नहीं हो पाते हैं, या फिर पैसे आते ही नहीं है इस वजह से काम नहीं हो पा रहा है?
इसमें थोड़ा बहुत तो ऐसा है ही कि यहाँ पे बहुत सारे जो खिलाड़ियों के लिए प्रोवाइड की जाती है सामानें वो शायद नहीं मिल पाते हैं। और वैसे भी बहुत सालों की बात है कि यहाँ पे ग्राउंड मेंटेन होने के लिए बाहर से जो रोलर वगैरह आते हैं वो देख सकते हैं मैम वहाँ पे पड़ा हुआ है, वो बनता ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमारे आर साहब का भी कहीं ना कहीं फॉल्ट है कि वो बन नहीं पा रहा है। आखिर वो बन क्यों नहीं रहा है? या तो वो बनाना नहीं चाहते हैं या फिर ग्राउंड मेंटेन करने की उनकी कोई इच्छा नहीं है। तो कहीं ना कहीं फॉल्ट तो थोड़ी बहुत नज़र आती है।
फॉल्ट यहाँ पर जो लोकल लेवल पर है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। सवाल का जवाब देंगे आप कि वो जो रोलर रखा हुआ है यहाँ पे वो स्टेडियम को के मेंटेनेंस के लिए है, खड़ा है वहाँ पे, आखिर वो चलता क्यों नहीं और काम करता क्यों नहीं?
नहीं चलाया जाता है, पानी भर के उसको चलाया जाता है। इतना बजट ग्राउंड के लिए नहीं आता कि ग्राउंड पूरा खुदवा के, पूरा ग्राउंड दस फुट खुदवा के ग्राउंड बनवाना है तो कैसे बनेगा?
ठीक है, बजट की समस्या यहाँ पर है, बजट की समस्या है, मानते हैं आप बजट की समस्या है?
उतना बजट चाहिए, फंड चाहिए ना।
नहीं, बजट की समस्या तो है यहाँ पे, वहाँ से Modi सरकार से हम जब बजट वहाँ से पास हो और यहाँ पे आर को हमारे मिले तो कुछ काम करें। रोलर पड़ा हुआ है ऐसे ही, ग्राउंड देख लीजिए एक बार, मेंटेन नहीं है अच्छे से। और यहाँ के प्रॉब्लम बच्चों को है, यहाँ पे अच्छे अच्छे कोचेस हैं जो दस दस साल से प्रैक्टिस करा रहे हैं, अच्छे प्लेयर निकल रहे हैं यहाँ पे, लेकिन उनको अच्छा प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है उस तरह फैसिलिटी कि वो यहाँ से निकल सकें बच्चों को यूपी से। और उसके बाद हमने हमने Modi सरकार जब आ रही थी तो हमने सोचा था कि गुजरात की तरह यहाँ पे कुछ कुछ चेंजिंग होगा और हम लोग का बनारस और आगे जाएगा, लेकिन ऐसा
गुजरात जो नजीर के तौर पर पेश किया गया था पूरे देश के सामने, सवाल उसको लेकर के भी है कि आखिर जो गुजरात का मॉडल है कम से कम वो यूपी में लागू किया जाए तो खिलाड़ियों के भी अच्छे दिन आ सकते हैं। सहमत हैं आप?
हाँ, हम इस बात से सहमत है, जो गुजरात को उन्होंने रोल बताया था कि रोल मॉडल बताया था वो होगा, लेकिन दो साल में नहीं होगा, कृपया करके दस साल लगेगा उनको। उन्होंने बोला था, जब उम्मीद आदमी को जगा था तो जरूर जगा था, लेकिन वो दस साल Modi जी ने मांगा था, ना कि दो साल में। वो दस साल में जरूर करके दिखाएंगे, मेरा वादा है।
ठीक है, दो साल काफी है आप लोगों के लिए, या फिर जो दस साल की बात यहाँ पे हो रही है रूप बदलने के लिए, उससे सहमत हैं आप?
चेंजिंग आना चाहिए पहले दो साल में कुछ तो चेंजिंग आना चाहिए, उसके बाद अभी तीन साल बचा हुआ है, दो साल में कुछ चेंजिंग आए, लेकिन अभी कुछ ऐसा कुछ दिखा नहीं,
कुछ चेंजिंग नजर नहीं आ रही इन्हें।
और इस पे जहाँ राज्य सरकार की बात है, राज्य सरकार को भी इसमें कुछ देखना चाहिए कि खिलाड़ियों का जो देख रेख होता है वो राज्य सरकार के ही then में। जैसे अखिलेश यादव ने यहाँ पे आ, क्या आई जी सी एल कराया था, इससे ग्राउंड का पूरा एकदम डिसबैलेंस हो गया और इस पे राज्य सरकार को सोचना चाहिए था और Modi जी को भी इस बात में जिक्र करना चाहिए था, जबकि यहाँ पर कोई जांच नहीं आता है। और मेरे प्रांजल यादव जी के देख रेख में आई जी सी एल का टूर्नामेंट हुआ, जो कि खिलाड़ियों के लिए तीन महीना खराब हुआ और कोई उसका कोई सफलता का कड़ी नहीं है वो।
कोई और भी शिकायत है आपके पास?
कहने का मतलब है कि जब मैम जैसे अखिलेश यादव जी ने अपने वो किया है, यहाँ पे दो महीने खिलाड़ी वंचित रह गए, दो महीने आईजीसीएल जैसे टूर्नामेंट जिसे कोई टेनिस बॉल की प्रतियोगिता कराई गई जिसमें लाखों रुपए खर्च किए गए, अगर उस लाखों रुपए के बच्चे चाहे वो एथलीट के हों या क्रिकेट के हों या फुटबॉल का, अगर वैसे एक राज्य स्तरीय या कोई टूर्नामेंट कराया तो उससे जिसे टेनिस बॉल आप बच्चों को खिला रहे हैं उससे जिसे कोई ग्राफ नहीं है, ना कहीं पे उसका रोल मॉडल है, ना कहीं कुछ नहीं है।
चलिए, रोल मॉडल नहीं, यहाँ पे संसाधनों की अव्यवस्था है, है ही नहीं। लेकिन जो सवाल है वो ये भी है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच जो सामंजस्य होना चाहिए था वो भी नहीं यहाँ पे।
मैम सबसे पहले तो मैं कहना चाहेंगे यहाँ के बारे में इस कि यहाँ के सबसे पहले आर की कमी है यहाँ पे। पिछले तीन साल से वर्कआउट कर रहा हूँ मैं, लेकिन वर्कआउट नहीं हो पा रहा है। और मुझे घर से एक साल का टाइम और मिला है कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो एक साल के अंदर कुछ कर लीजिए, वरना फिर आप घर आकर बैठ जाइए। तो मैम सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ की सबसे पहले आर की कमी है। क्या ग्राउंड की मेंटेनेंस नहीं हो पाती है, जिस कारण एथलीट के जितने बच्चे हैं हमेशा इंजरी में रहते हैं।
Modi जी के लिए कोई मैसेज देना चाहते हैं आप?
मैं Modi की जी के लिए मैसेज ये देना चाहता हूँ कि यहाँ पे कुछ करें यहाँ पे ग्राउंड के लिए, क्योंकि मुझे घर से एक साल का बस टाइमिंग मिला है। हमें।
एक साल का समय मिला है अपनी किस्मत आजमाने के लिए, खुद को प्रूफ करने के लिए, और इसी एक साल में खुद को साबित करना है तो जाहिर है कि संसाधन भी हो वो दुरुस्त होने चाहिए। कम से कम जो खिलाड़ी सपने बुन रहे हैं अपने परिवार की परमिशन लेकर के कि वो खेल में नाम ऊंचा करना चाहते हैं, उन्हें संसाधन मिले और उन्हें पूरी व्यवस्थाएं मिले। कोई सवाल है आपके मन में?
मैडम सवाल तो क्या कहेंगे, Modi जी के आने से बहुत सारी उम्मीदें थी हम लोगों को और हम यहाँ पे बॉक्सिंग के प्रशिक्षक हैं और Modi जी से जो उम्मीदें थी बाहर या अपने देश में बहुत सारी उम्मीदें पूरी होती नज़र आ रही हैं, लेकिन खेल विभाग में अगर देखा जाए खेल के लिए कुछ विशेष हम लोगों को नहीं मिल रहा है यहाँ पे, जबकि Modi जी का ये क्षेत्र रहा है और जो हम लोगों की उम्मीदें थी कि Modi जी के आने से यहाँ पे Modi जी प्रधानमंत्री बन गए हैं। बनारस में दो स्टेडियम है, एक लालपुर स्टेडियम है, एक सिगरा स्टेडियम है। सिगरा स्टेडियम में आवश्यकता से ज़्यादा ओवरलोड है, इसमें बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे गेम चलते हैं और इसमें एक असुविधा जो अभी कुछ देर पहले एक बच्चे ने चर्चा करी कि जो वॉकर्स लोग आते हैं, वॉकर्स के लिए पथवे बना हुआ है, वो पथवे का लोग इस्तेमाल नहीं करते। सुबह जो खिलाड़ी ग्राउंड में खेलने आते हैं उसमें ये लोग वॉकर्स लोग ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं और बच्चों को हर प्रैक्टिस करने में भी या खेलने में, कोई रनिंग करने में हर विधि की दिक्कतें आती हैं। पहले ऐसा नहीं था कि यहाँ पे मतलब जैसे ग्राउंड में उसमें आरएसओ साहब का भी कोई दोष नहीं, इसलिए कि यहाँ पे एसडीएम साहब ने आदेश कर दिया है कि एसडीएम साहब थे, इससे पहले मुझे नाम नहीं पता उनका, उन्होंने आदेश कर दिया कि खिलाड़ियों के लिए और वॉकर्स के लिए सबके लिए एक है, उसमें कोई वो नहीं है। तो जैसे खिलाड़ियों का तो कार्ड बन रहा है, वॉकर्स का भी कार्ड बनता था पहले, कार्ड चेक होता था, लेकिन वो ग्राउंड में नहीं आते थे, लेकिन अब वो सिर्फ ग्राउंड में ही मैक्सिमम रहते हैं, इससे खिलाड़ियों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मैडम यहाँ पे अदर्स स्टेट में बहुत सारी चीज़ें हैं खिलाड़ियों के लिए जो है, स्टेट गवर्नमेंट भी खिलाड़ियों के लिए बहुत सारा पुरस्कार इस बार घोषित की, बहुत सारा किया उन्होंने। कोचेस को परमानेंट करने, आज 20-20 साल से कोचेस ऐसे एडहाक पे काम कर रहे हैं। अदर्स स्टेट में देखेंगे आप मैडम, कुछ साल में ही कोचेस को परमानेंट कर देना है। अच्छा रिजल्ट है यहाँ के हम लोग जो बच्चे हैं इंटरनेशनल लेवल पे भी खेल रहे हैं, लेकिन जहाँ बच्चे थोड़ा सा अच्छा खेलना चालू करते हैं उनको साई ले लेती है या कहीं वो चले जाते हैं। इसका मात्र एकमात्र कारण है जो कोच, जितने भी कोच हैं, किसी कोच का भविष्य का किसी को कोई चिंता नहीं है। अखिलेश गवर्नमेंट में ये चल रहा था, अभी अखिलेश जी ने ये किया कि कोचेस का पेमेंट जो है दुगना कर दिया, पहले बारह हज़ार रुपये थे, उससे पहले शायद तीन सौ चार सौ से स्टार्ट हो गया, आज पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी पहुंच गई कोचेस की। लेकिन बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी कोचेस की उम्मीदें ये हैं कि उनका भविष्य क्या होगा।
आज।
खिलाड़ियों के साथ साथ खिलाड़ियों को तैयार करने वाले कोचेस का भविष्य भी अधर में है, यहाँ पे ये मुद्दा उठाया जा रहा है। और, और यही सवाल हम सबसे पूछ रहे हैं कि क्या खिलाड़ियों के अच्छे दिन आए, यही हमारा सवाल है जिसके जवाब हम तलाश रहे हैं। क्या आपको लगता है कि खिलाड़ियों के अच्छे दिन आए और जो मुद्दा उठाया उन्होंने भी कोचेस को लेकर के,
वो सही मुद्दा जो उठाए हैं वो सही उठाए हैं मुद्दा, लेकिन मैंने Modi जी से मेरा यही रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे इंडिविजुअल ग्राउंड हर हर गेम का एक एक ग्राउंड होना चाहिए, तभी बच्चों में परफॉर्मेंस आएगी। पूरे पूर्वांचल में आपका एक भी सिंथेटिक ट्रैक नहीं है, उसके अलावा एक भी हॉस्टल नहीं है यहाँ पे, जबकि यूपी के जितने भी हॉस्टल हैं, अदर जगह हॉस्टल में सारे नाइन्टी परसेंट का सेवन एट्टी फाइव परसेंट तक लड़के बनारस और चंदौली ज़िले के लड़के जो हॉस्टल में रहते हैं। लेकिन यहाँ पे बनारस और चंदौली के बीच में एक हॉस्टल की बहुत ज़रूरत है, वो हॉस्टल होना चाहिए जो नहीं है। Modi जी से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो हॉस्टल होना।
कोई मैसेज है आपका, आप लोगों का Modi जी के लिए जो चाहते हैं कि वहां तक पहुंचे?
बिल्कुल। जहाँ तक खेल के विकास की बात है, बनारस में बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं। हमारे पास गंगा उस पार रेती है, जिसको बीच वॉलीबॉल, वहाँ पे वाटर sports, हमारे नौकायन गंगा जी को ऐसे करके उसको भी यूज़ किया जा सकता है। और जहाँ तक खेल मैदान की बात है, हमारे पास स्कूलों के पास बहुत सारे मैदान हैं। जैसा मैंने विदेशों में देखा, हर स्कूल के अपने सिंथेटिक ट्रैक होते हैं, हर गेम का, बास्केटबॉल का, एथलेटिक्स का, फुटबॉल का, तो उन मैदानों को भी प्रयोग में लाया जाना चाहिए। उनको अगर प्रॉपर सपोर्ट मिले तो ये जो लोड एक जगह पे है पूरे शहर में बंट जाएगा और हर बच्चा अपने खेल के प्रति और हर नागरिक अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होगा। अगर स्वस्थ शरीर है तो स्वस्थ समाज, स्वस्थ बनारस होगा। तो मेरी बस यही एक सलाह है कि स्वास्थ्य और खेल पे ज़रूर ध्यान दिया जाए।
ये सुझाव है, ये उम्मीद है, ये भरोसा है कि ये सुझाव वहां तक पहुंचेगा और उम्मीद इस बात की है कि इस पर अमल किया जाएगा। हालांकि कुछ और भी महिला खिलाड़ी हमारे साथ मौजूद हैं जो कुछ कहना चाहती हैं।
यस मैम, जिस जैसे कि सर ने बोले हमारे कि मतलब ग्राउंड होना चाहिए और मतलब जैसे जितने भी हमारे यहाँ के प्लेयर्स हैं, चंदौली डिस्ट्रिक्ट हो या बनारस डिस्ट्रिक्ट हो, आज खास तौर से प्लेयर यहीं से मतलब यहीं से स्टार्ट करते हैं। उनकी न्यू फर्स्ट सिगरा स्टेडियम से होती है। कुछ हद तक तो वो अच्छे करते हैं, लेकिन जब आगे चलकर उन्हें कोई में मतलब सुविधा नहीं मिल पाती, मतलब किसी प्रकार का कोई भी सपोर्ट नहीं होता है, तो प्लेयर ऊब करके मतलब अपनी खुशी से अपनी मर्जी से यहाँ ये ग्राउंड नहीं छोड़ते हैं। ऊब कर करके अपने परफॉर्मेंस को देखते हुए कुछ कर, हर हर इंसान हर प्लेयर ये चाहता है कि मैं कुछ करूँ। उनके दिल में एक जज्बा होती है कि मैं अपने मतलब यूपी का या अपने घर का जिला का जिसका भी नाम रोशन करने की एक तमन्ना होती है। उस जज्बा को लेते हुए प्लेयर्स मेहनत करते हैं। हालांकि सर हैं मैम हैं जैसे कि सपोर्ट करते हैं प्लेयर्स को, बट मैम और सर के सपोर्ट करने से कोई भी प्लेयर अच्छा नहीं बन सकता है। उसको अच्छा बनने के लिए खासतौर से हमारी सरकार को ध्यान देना चाहिए, खुद मुझे मेहनत करनी होगी और मतलब चारों तरफ से, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाता है। इस वजह से प्लेयर्स अच्छे होने के बावजूद भी स्टेडियम को छोड़ करके अदर जगह जाते हैं, हॉस्टल ज्वाइन करते हैं।
क्या मनोबल टूट रहा है खिलाड़ियों का?
मैम, मनोबल यही टूट रहा है कि इस वजह यही वजह है कि इस वजह से प्रैक्टिस लोग छोड़ दे रहे हैं। और शायद मैं भी इसी दिन पे हो गया था कि मैं कुछ समय तक अभी सोच रही थी कि प्रैक्टिस छोड़ दूँ, ऐसा कुछ समय तक मैं अभी सोच रही थी।
निराशा का स्तर ये है कि यहाँ पे कुछ खिलाड़ी जो हैं वो ये भी सोच रहे हैं कि उन्हें प्रैक्टिस छोड़ देनी चाहिए क्योंकि संसाधनों का अभाव है और जो खिलाड़ी कुछ करना चाहते हैं फिलहाल उन्हें कम से कम सिगरा स्टेडियम से आगे बढ़ना पड़ रहा है, किसी और शहर की तरफ जाना पड़ रहा है। यहाँ पे हमने बात की है बहुत सारे खिलाड़ियों से, एक बार फिर से तालियां बजाइए खुद के लिए, क्योंकि आज आपने एपीएन के मंच के माध्यम से अपनी बात रखी है। हमारी कोशिश भी यही होगी कि जो आपकी बात है वो दूर तक जाए और कम से कम जो भरोसा है, जो उम्मीद है काशी में खिलाड़ियों के अच्छे दिन लाने को लेकर के, वो उम्मीद Modi जी जरूर पूरी करें। Modi जी के कार्यकाल को दो साल पूरे हो चुके हैं, चौतरफा तारीफें मिल रही हैं, सराहना मिल रही है, लेकिन जो शिकायतें हैं, जो सवाल है, जो सुझाव है, वो खिलाड़ियों के मन में इस बात को लेकर के है कि अगर Modi जी का ख्याल हर ओर है तो फिर खिलाड़ियों पर क्यों नहीं। और सवाल ये भी है कि आखिर खिलाड़ियों के कब आएंगे अच्छे दिन।